आप देखने देश कबर टोनी फोर और वक्त है खबरों का मदपुर्देश में त्रियस त्रिय पंचाइचनाओं के दौरान धतिया जिले में हुई बूत कैप्चिरिंग की घटनाओं के बाल जिला निर्वाच्चन अधिकारी ने दो गाओं में दो बारा से मतदान कराने का फैसला किया है यहाँ 25 जुलाई को संपन्द कराए गए प्रत्फम चरण के दवरान दो पोलिंग भूतों में उपद्रवियों और दबंगों ने न सिर्क उत्पाद मचाया बलकि मतपेटी लूट कर उसमें पानी भर दिया और एक मतपेटी को कुए में फेक दिया जिले के हतलाई और बरोदी गाओं में हुई दोनों ही कटनाओं के बाद 27 जून को दुबारा से मतदान कराए जाएगा और सभी बूतों की मतगरना 28 जून को कराए जाएगी फिलाल अधिकारियों के निर्देश के बाद सभी मतपेटीयों को स्ट्रॉंग रूम में रखा जानकारी के मताबिक 25 जून को प्रथम चरंड के मतदान के दौरान ग्राम पंचायत हतलाई के पोलिंग बूत पर कुछ समाजी के तत्वों ने धावा बोल दिया और मौजूद कर्मचारियों के साथ अभधरता करते हुए मतपेटी को उठा कर ले गए और उसे कुए में फ हैंड पंप से पानी भर दिया गया दत्या के वरोदी गाओं में इस घटना का एक वीडियो भी सोसल मेडिया में वारल हुआ है जिसमें कोछ उपद्रवी फरजी मतदान कारोप लगा कर मतपेटी को उठा कर बाहग ले जाते हैं और उसे लाठियों से कुचल कर उसमें पान भर देते हैं हलागे जत्या के अन्य छेत्रों में सांति पूर मतदान संपन हुआ है जिससे मतदाताओं ने बर्चर कर हिस्सा लिया